महिला ससक्ति के नाम पर महिलाओं को आरक्षण दिया गया लेकिन पतियों के दौरा इस आरक्षण का किस तरह से दुरुप्यों किया जा रहा है आए दिन देखने को मिलता है नाम के लिए महिलाएं सरपंच चुनी गई लेकिन उनके पती और बेटे आज भी ताना साही कर रहे हैं अगर सहयोगी करमचारियों के द्वारा सरपंच के हस्ताक्षर और निर्देश देने की बात कही जाती है तो सरपंच पती आग बबूला हो जाते हैं ऐसा लगता है जैसे महिलाओं को अधिकार दे देने से इनकार आज छिन जाएगा ताजा मामला देव तलाब ग्राम पंचायत का है जहां की सरपंच पती को रोजगार सहायक की यह बात नागवार गुजरी की जो भी निर्देश देना है सरपंच दे, सरपंच पती आग बबूला हुए और रोजगार सहायक को जूता माणने की धमकी दे डाली रोजगार सहायक ब्रामभड हैं जिसके चलते छेत के ब्रामभडों में खासा आक्रोस फैला हुआ है आडियो वाइरल होते ही लोगों के द्वारा तरह तरह की चर्चाएं की जा रही हैं बताया जाता है कि ग्रामपंचायद देव तलाब के सरपंच पती आनन्द सिंग एवं उनके बेटे अंकुर सिंग देव तलाब कॉंग्रेस ब्लॉक अध्यक्ष के द्वारा जी आरियस प्रमोध मिश्ट्रा को गाली देने और जूते से मारने की धमकी दी गई है ग्रामपंचायद देव तलाब के नव निर्वाचित सरपंच सरिता सिंग के पती आनन्द सिंग कॉंग्रेस ब्लॉक अध्यक्ष एवं पुत्र अंकुर सिंग कॉंग्रेस युवा अध्यक्ष देव तलाब हैं जिनके द्वारा ग्राम पंचायद रोजगार सहायक प्रमोध मिश्रा को आनैतिक रूप से घर में बुला कर फर्जी कारे करने के लिए दवाब बनाया गया। किन्तु जब GRS द्वारा मना किया गया तो SCST एवं अप्राधिक प्रक्रण दर्श कराने एवं नौकरी से हटाने की धमकी दी गई। ही नेताओं के तेवर साथ में आस्मान में पहुंच जाते हैं उक्त आडियो कब का है और बात करने वाला कौन है इसके पुष्ट विरार 24 न्यूज नहीं करता लेकिन अगर आडियो सत्य है तो इसकी घोर निंदा की जानी चाहिए हाँ गुरू जी दादा पराम जी अपना काम बताई जाथ है अपना बताई से किसर पंच निर्देश का ना आइसा नहीं दादा वह हमका आप सब्द करेंगे अपना नेता गीरी नपेली नहीं हमें इतना जूता मारब कि सुधर याब आड़ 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 अला हाँ ईतना